जी Harry Potter के fans versus Marvel X-Men के fans क्या आप जानने को तयार है कि कौन सी teaching facility बहतर है लेकिन in terms of what, किस चीज में कौन सा school बहतर है तो दोनों का versus करने से पहले दोनों schools के बारे में थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं कि ये हैं क्या लेकिन उससे पहले intro तो सबसे पहले अपने Harry Potter के Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry से शुरू करते हैं तो Hogwarts School सबसे पहली बार खुला था 1990 AD में उस समय उसके चार founders थे ग्रॉडिक ग्रिफिंडोर, हल्गा हफलपफ, रोवेना रोवनकलो और सलाजार सलाथेरिन ये बहुत ही powerful और respected wizards थे अपने time में और इस British Wizarding School की location भी है जो located है Scottish Highlands में इसके अलावा ये state owned school है मतलब की Ministry of Magic यानि की जादू मंत्राले इसे funding वागरा सब provide कराता है अब अगर स्कूल की physical appearance की बात करे तो ये किसी खंडर पुराने छोड़े हुए किले की तरह built है जिसका एक reason भी है कि इसमें ना के बरावर changes किये जाते है ताकि ये बाहरी दुनिया के ताकोतों से protected रहे और इसी की वज़े से ये जादू ही दुनिया का one of the finest magical institutions में से एक है अब इसका मतलब है कि ऐसे institutions और है और बात यही है कि जो बच्चे magical abilities रखते हैं उनका इस school में दाखिला उनके जन्म से ही हो जाता है और उनकी acceptance confirm करने के तौर पे 11 साल की उम्र में उन्हें एक school से चिठी मिलती है जो एक उल्लू लेके आता है और एक last में बात ये समझ लो कि इसका इतिहास बहुत ही लंबा चोड़ा है अच्छा लगता है जब ऐसी कहानिया इतनी डीटेल में दिखाए जाती है लेकिन हम इस वीडियो में कहानियों की नई verses की बात कर रहे है तो अपने X-Men को भी थोड़ा से जान लेते है Xavier School for Gifted Youngsters अब इसका official नाम तो कहानियों में कई बार change हो चुका है लेकिन pop culture में popularly यही नाम है इस school की first appearance के तौर पर ही हमें सबसे पहली बार देखने को मिलता है September 1963 की X-Men comic issue 1 में अब X-Men दिखाया ऐसे गया है कि यह private E-state है Charles Francis Xavier का तो ऐसा माना जा सकता है कि इसके founder Charles आबी है अब देखो property की ownership कई बार बदली जा चुकी है लेकिन founder यही दिखते है अब इनके institute का भी एक location है जो located है 1407 ग्रेमाल की lane Salomon Center, Westchester County, New York अब जब यह school पूरा privately control किया जाता है तो यहाँ young, teenage, adult और कभी कबार तो old mutants तक को पढ़ाया और सिखाया जाता है कि अपनी powers पर control कैसे रखे और उन्हें enhance कैसे करे और अपने जैसे mutants और non-mutants के साथ friendly human relation कैसे बनाए रखे इस school में age barrier या territory based rules नहीं है कि आप नहीं आ सकते अगर आपको मदद की जरूरत है तो आपको मदद मिलेगी हाँ एक बार हुआ था कि X mansion अपने country तक ही सीमित नहीं रखा अपने आपको और इसने अपने आपको और expand किया और X corporation को अपना headquarters बना लिया तो इन दोनों institutions के बारे में आप तो थोड़ी जानकारी होई गई होगी कि ये कहां हैं क्या सिखाते हैं क्या पढ़ाते हैं और बाकी जानकारी के लिए दुनों का verses करेंगे तो सबसे पहले अपनी facilities और ground की बात करते हैं दोनों school का बहुत ही तगड़ा competition है जेव ये क्या offer करता है आपको एक mansion एक campus ground basketball code, full kitchen और basement में एक secret lab में बात modern जमाने के साथ बहुत ही बहतरीन boarding school है अब hogwarts की बात करें तो बहुत ही अखंड शानदार महल है कमरे खतम ही नहीं होते अब अगर कमी भी पढ़ गई तो जरूरती कमरा तो है ही इसके अलबा moving stairs, paintings जो ऐसी बात करती है बहुत ही घरेलू भूत और उसके साथ नहीं, नहीं, इन सब के अलबा facilities और ground तो काफी बड़े है x mansion के मुकाबले में, एक ही में सब मिल जाता है, तो cdc बात यही है कि यहां का winner तो hogwarts ही है कोई objection नहीं, तो अगला round आता है curriculum का, मतलब की particular क्या है school का, syllabus क्या है, पढ़ाय क्या जाता है क्योंकि school और college का main motive यही है कि young mind को educate करना अब अगर hogwarts की बात करें तो उसके पास भी काफी सारे courses है, जैसे कि transfigurations, charm portions, history of magic, defense against dark arts, astronomy, herbology, flying lessons and so on अब most of the time जैसे हम सब ने देखा है कि बच्चों को अपनी powers develop और उसमें mastery करना सिखाय जाता है अब यहां अगर Xavier's की बात करें तो वहां भी बच्चों को उनकी powers निखारी जाती है, उन्हें भी defense सिखाय जाता है लेकिन उन सब के साथ उन्हें higher school curriculum के standards भी पढ़ाय जाते हैं अब for example पिक्चरों में ही Xavier साब Strong of Physics पढ़ाते हैं, Wolverine History और आगे essay तो ऐसा अंदासा लगाया जा सकता है कि वहां English, Math और बाकी subject भी पढ़ाया जाते होंगे और ठीक यहीं Hogwarts मात खा जाता है क्योंकि बच्चे वहां से निकलने के बाद असली दुनिया में होते हैं तो Hogwarts का सबसी important subject मगल स्टडीज ही होना चाहिए क्योंकि असली दुनिया में उन्हें normal इंसानों के साथ ही interact करना होगा और ये बात तो मैं sure होके कही सकताओं कि Hogwarts में economics, biology, math, literature ना के बराबर या पढ़ाये ही नहीं जाते ये भी एक reason हो सकता है क्योंकि जादू मंत्राले की strict policy है isolation human world से अब यहां curriculum की field में Xavier school ही जीतेगा क्योंकि यहां बच्चों को उनकी प्रतिभा के हिसाब से शिक्षा दी जाती है तीसरा round आता है teachers और staff का क्योंकि बिना teachers के school के इसकाम का जो अपने बच्चों को protect करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं अब X-Man की पूरी एक superhero की team है ये बहुत ही close category होने वाली है लेकिन Hogwarts को भी कम मता को ये बहुत prestigious college होने के साथ साथ बहुत powerful भी है Albus Dumbledore जादूई दुनिया के one of the most powerful magicians में से एक और इतनी सारी महान powers रखने के बावजूत उन्होंने अपनी powers से लोगों की help करना ही चाहा educate करना ही चाहा यहां तक कि जब तक Dumbledore जिन्दा थे Waldemore की हिम्मत नहीं थी कि Dumbledore के होते हुए वो उनके school पे हमला कर दे Harry के लिए लेकिन powerful होने के अलावा भी उनके पास कुछ बहुत ही experience अच्छे staff है जैसे कि बहुत ही famous Hogwarts के groundskeeper Hagrid एक care taker जिसे बहुत कमी लोग पसंद है लेकिन वो अपना काम साही से करता है flinch इन सब के अलावा premises की अंगिनत paintings वहां के भूत बढ़ा और great impact डालते हैं school पे अब यह एक बहुत ही बामुली plus point हो सकता है लेकिन यह एक plus point है तो यहाँ teachers और staff का round तो Hogwarts ही जीतता है लेकिन चाहे जितना भी यह सारी achievements impressive हो Hogwarts बस एक school तक ही सीमित है और जहां रही Xavier's school की बात यह double काम करते है Storm, Cyclops, Beast, Jean, Gray और Wolverine दिन में तो teachers हैं लेकिन रात में दुनिया के खत्रों से लड़ते भी हैं जब भी उनकी ज़रुवत पड़े इसके अलावा इस काम में वो कुछ अपने students को recruit करके भी अपने missions में ले जाते हैं जैसे कि Iceman, Rock, Shadowcat वगएरा वगएरा इसका कोई मतलब नहीं निकलता आप कितने भी tournaments और awards जीत जाय होगवर्ट के लिए लेकिन यहां वो इनसे compare नहीं हो सकते जहां जिस स्कूल के teachers और mature students दुनिया को बचाने और बुराई से लड़ने के लिए निकलते हैं जब दुनिया के लोग बचेंगे ही नहीं तो क्या अपनी secret societies का अचार डालोगे Humanly World में भी लोग मरते हैं और hogards चाता तो अपनी powers से क्या नहीं रोक सकता था और कितनों को बचा सकता था लेकिन नहीं तो extra calculus activities का round भी Charles Xavier's School ही जीतता है अगर आपके पास existential powers है तो लोगों की मदद करनी चाहिए seriously ओ बेबी तो अब तो दोनों equal हो गए लेकिन final facelah सुनाने से पहले हम एक last round और करेंगे जहां तस्वीर साफ हो जाएगी कि इस महान प्रतियोगिता का विजेता कौन है तो last round है safety और security का दोने institutions ने एक time पर अपनी गांट तो मारी है अब जो बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं अगर safe महसूसी नहीं करेंगे हमेशा danger में रहेंगे डरेंगे तो पढ़ेंगे कैसे और बढ़ेंगे कैसे इसलिए कहते हैं न learning environment अच्छा और safe होना चाहिए अब घुमाने का कोई मतलम नहीं है एक्स मैंशन कई बार खतर में पढ़ चुका है उस पे भी कई बार attacks हो चुके है चाहे वो कर्णल विलियम स्टाइकर हो या अपोकलिप्स लेकिन फिर भी ordinary mansion ही है ये मैंगनीटो की बात करें तो ये टिपिकली वहां से दूर ही रहता है mutant kind में विश्वास रखता है जेवियर को भी respect करता है और dietly school के staff पे या school पे attack नहीं करने वाला अब देखो मैं बोलता हूँ गलतिया किस से नहीं होती कभी अंजाने में हो जाती है या फिर कभी जान के होती है लेकिन अब अगर यहाँ इन सब लड़ाई, जगड़े और गलतियों को साइड में रखें तो Hogwarts की कहानी ही पूरी दूसरी है पूरा का पूरा school जादू टोना और रहस्यों से भरा पड़ा हुआ है कितने बच्चे लिट्रली वही मर गए है और जवाब देने के लिए उनकी आत्मा वही जिन्दा भी है अच्छा कौन अपने school के आसपास डेमन्ट और यानी तम पिशास जैसे जीर छोड़ देगा और ये भी जानके कि उनके students की जानने जा सकती है अभी और आगे जानों के तो लगेगा कि ये सब तो कुछ नहीं है premises में कई सारे dangerous दिवाल पे लटक रहे होते है एक पेड है जो गुस्ताओकर किसी को भी मार सकता है बच्चों को भी school के एक तैकाने में तीन सिरवाला कुत्ता है जिसका नाम fluffy है वो भी ऐसे कमरे में रखा है जहां बच्चे आराम से पहुँच जाते है एक आपकी जिंदगी बरबात कर देने वाला शीशा है famous stair case है जो अपने आप ही घुनता है अबे लोग मर जाते हैं सीडियो पे से गिर के मैं आज भी गिर जाता हूँ वो तो घुनती भी नहीं school में एक chest का set है जो आपको मारने के लिए हमेशा तयार रहता है बच्चे हो या बड़े कोई फर्क नहीं करता और कितने मुकद में चलने उ स्कूल पे वो तो छोड़ी दो Chamber of Secrets में ही Dumbledore ने कहा है Hogwarts is not safe anymore मैं बोलता हूँ safe कर था तुमारा school अगर असली जिंदगी में ये school exist करता तो बच्चों की जान खतरी के डालने के आरोप में इसे सालों पहले ही बंप कर दिया जाता तो इतना सब कुछ कहने के बाद इन last safety और security के round में Xavier's school for gifted youngsters ही जीतेंगे Simple है वाई safety के मामले में Xavier ही जीतेगा इतना सब सुनने के बाद तो common sense लगाई सकते हो तो results clear है straight simple forward और इन सब basis के हिसाब से देखा जाए तो Xavier's school ही जीतेगा लेकिन फिर भी हो सकता है आपको सोचने का नजरीया अलग हूँ मैं उसकी इज़त करता हूँ आप अपने valid points नीचे डाल सकते हैं जो believable लगे तो attention Harry Potter's के angry fans आप नीचे comment डाल सकते हैं मैं फिर भी आपसे प्यार करूँगा इन सब points के अलावा अगर आपको लगता है कि PJ ने ये point नहीं cover किया या फिर ये fact missing है यहां से तो comments में उसके बारे मुझे नीचे ज़रूर बताएं मेरी कोई disrespectful होने की बात नहीं है मैं भी Harry Potter's सीरीज को पसंद करता हूँ इसलिए ना वीडियो बनाई और एक last सवाल इतना सब कुछ देखी लिया है आपने तो अगर आपको कभी मौका मिले तो दोनों स्कूलों में से किस स्कूल में सिक्षा को लेने जाएंगे अब यहां गलत मत दिखा लो किस स्कूल में सिक्षा को लोगे तो कैसी लगी आपको वीडियो अगर आपको इस वीडियो में देखे कुछ भी अच्छा लगा खुशी हूँ या मज़ा आया तो लाइक मार दो इस वीडियो को इस चैनल पर नए आया हो और सब कुछ करते हो जिससे मुझे तुम सब पर शक होता है उस दिन